प्रधानमंत्री जी अच्छी अच्छी बातें कहते हैं, लेकिन आपके दिल में जनजाति समुदाय के प्रति कोई सम्मान का भाव नहीं दिखता। आपके पैर तो थिरकते रहते हैं चुनावी सभा के लिए। सारा खेल लोगों को समझ में आता है। अब यहाँ के मूलवासी आदिवासी बुड़बक नहीं है कि आप डमरू बजा के चल जाइएगा और आपको जवाब नहीं देगा। तैयार रहिए 2024 में जवाब के लिए। प्रधानमंत्री जी शायद ये जानते थे कि राज्य सरकार के बढ़ते कदम को यदि रोकना है तो हमको आना पड़ेगा। तो क्या फोटो शूटिंग के लिए और राजनीतिक कारण के लिए पूरा आधा दिन राज्य प्रधानमंत्री के पीछे लगा रहे? गवर्नेंस को डिस्टेबल करने के लिए आईटी आती थी, सीबीआई आती थी, ईडी को लगाया जाता था। अब तक गवर्नेंस को डिस्टेबल करने के लिए पीएम भी लग गए। कल हमने गवर्नर साहब को भी सुना, प्रधानमंत्री की वंदना की, कोई बात नहीं, लेकिन उन्होंने एक बात कही कि हम चुनाव में जाए तो राजनीतिक लड़ाई लड़े, लेकिन जब राज्य में शासन करे तो विकास की बात करें। तो माननीय राज्यपाल जी को ये बातें तो जरूर बतानी चाहिए थी, क्योंकि रात भर उन्होंने मेजबानी की थी प्रधानमंत्री जी का। जंगलों के अंदर कॉरपोरेट सेक्टर घुस गया, जंगल को मिटाकर आप जनजाति को बचा लीजिएगा, सरना धर्म कोड को मिटाकर आप आदिवासी की न्याय की बात करते हैं। 15 नवंबर को जनजातीय गौरव दिवस का नामांकन किया गया था और देश की प्रथम महिला जनजाति राष्ट्रपति महोदया यहाँ पर आई थी। तब से ये आस था कि जनजाति बहुल देश के जो भी इलाके हैं, जो पांचवी और छठी अनुसूची के तहत संवैधानिक रूप से आच्छादित हैं, उनके लिए कोई विशेष कार्य किए जाएंगे। कल भी प्रधानमंत्री जी ने पीएम जनमन योजना को भी लागू किया, जिसमें जनजातीय समूह के न्याय और अधिकार की बात की।
लेकिन वहीं पर सबसे कौतूहल ये हुआ कि जो आदि धर्म और संस्कृति है, ना तो उसके बारे में उनको कोई जानकारी थी, ना ही जनजाति समूह के प्रति सच्ची कोई भावना थी, क्योंकि सरना धर्म कोड जो इस राज्य के विधानसभा ने सर्वसम्मति से पारित करके भेजा है, उसका उल्लेख तक नहीं किया। आप प्रधानमंत्री जी अच्छी अच्छी बातें कहते हैं, लेकिन आपके दिल में जनजाति समुदाय के प्रति कोई सम्मान का भाव नहीं दिखता। इसका उदाहरण मणिपुर भी है, जो छठी अनुसूची का राज्य है। आप ना मणिपुर गए, ना मणिपुर के लोगों के साथ संवाद स्थापित किया, और तो और आपके पैर तो थिरकते रहते हैं चुनावी सभा के लिए। क्या उनको संबोधित करने के लिए राज्य के खूंटी को चुना गया, धरती आबा का गांव चुना गया? यह सवाल उठता है। प्रधानमंत्री जी अपने आप को झारखंड से जोड़ रहे थे कि प्रभात तारा में हमने योग दिवस, अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस की शुरुआत की। खूंटी जिला में हमने 100% सोलर लाइट से सज्जित न्यायालय का उद्घाटन किया। प्रधानमंत्री जी, आप जो प्रभात तारा मैदान की बात करते थे वो एचईसी का इलाका है, आवासीय इलाका है। हम पहले भी बोल रहे थे कि प्रधानमंत्री जी एचईसी को बचा लीजिए। प्रधानमंत्री जी ने जानबूझकर एचईसी के बारे में कोई बात नहीं। वो जानते हैं कि इस प्रदेश में रुग्णता आए या राज्य गरीब बना रहे, ये उद्देश्य था। प्रधानमंत्री जी शायद ये जानते थे कि राज्य सरकार के बढ़ते कदम को यदि रोकना है तो हमको आना पड़ेगा, ताकि राष्ट्रीय स्तर से लेकर राज्य स्तर पर हम प्रचार का हेडलाइन में रहें, हाथ हिलाते हुए रोड शो करें। तो क्या फोटो शूटिंग के लिए और राजनीतिक कारण के लिए झारखंड के स्थापना दिवस को पिछले बार भी राष्ट्रपति की स्वीकृति मिलने के बाद भी राष्ट्रपति नहीं आई, इस बार भी ऐसा किया गया कि ताकि पूरा आधा दिन राज्य प्रधानमंत्री के पीछे लगा रहे। पहले तो सुनते थे कि गवर्नेंस को डिस्टेबल करने के लिए आईटी आती थी, सीबीआई आती थी, ईडी को लगाया जाता था। अब तक गवर्नेंस को डिस्टेबल करने के लिए पीएम भी लग गए। कल हमने गवर्नर साहब को भी सुना, प्रधानमंत्री की वंदना की, कोई बात नहीं, लेकिन उन्होंने एक बात कही कि हम चुनाव में जाए तो राजनीतिक लड़ाई लड़े, लेकिन जब राज्य में शासन करे तो विकास की बात करें। तो माननीय राज्यपाल जी को ये बातें तो जरूर बतानी चाहिए थी, क्योंकि रात भर उन्होंने मेजबानी की थी प्रधानमंत्री जी का। आपने तो झारखंड की बात की और वन संशोधन कानून ऐसा लाया कि अब जंगलों के अंदर कॉरपोरेट सेक्टर घुस गया। जंगल को मिटाकर आप जनजाति को बचा लीजिएगा, सरना धर्म कोड को मिटाकर आप आदिवासी की न्याय की बात करते हैं। सारा खेल लोगों को समझ में आता है। अब यहाँ के मूलवासी आदिवासी बुड़बक नहीं है कि आप डमरू बजा के चल जाइएगा और आपको जवाब नहीं देगा। तैयार रहिए 2024 में जवाब के लिए।